हेलो गाइस, मेरा नाम है शुभम, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये है मेरे पास Redmi 10 Prime device और आज की वीडियो में बताने वाला हूँ इसमें जितने भी हिडन फीचर और जितने भी टिप्स एंड ट्रिक्स देखने को मिलते हैं जो कि I think आपको नहीं पता होंगे, जैसे कि कैमरा के अराउंड रिंग राइट वाला फीचर, मेमोरी को एक्सटेंड करने वाला फीचर और वगैरह वगैरह। इसमें बहुत सारे आपको हिडन फीचर देखने को मिलते हैं जो कि I think आपको नहीं पता होंगे, जो कि आज की वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर आपने Redmi 10 Prime device ले लिया है या लेने की सोच रहे हैं तो आपको इन सभी फीचर्स के बारे में पता होना चाहिए। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करते रहिएगा और वीडियो में आगे जाके आपको वैल्यू लगती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फीचर की बात करूँ तो जैसे कि अपने फ़ोन के अंदर बहुत सारे आइकन्स होते हैं और आइकन्स देखते हैं इधर से उधर हो जाते हैं और एक एक करके जाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन Xiaomi ने इसमें एक फीचर दिया है, जैसे कि अपने फ़ोन को आप जैसे सेक करते हैं पिंच आउट करके, पिंच आउट करके जैसे मैं अपने फ़ोन को थोड़ा सेक करूँगा तो देखते हैं जहाँ के आइकन्स वहीं के वहीं चले जाएंगे। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिलता है। और एक फीचर की और बात करूँ तो अपने फ़ोन के अंदर आप कीबोर्ड और माउस को कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। इसमें मैंने ये कर दिया कनेक्ट और यहाँ पर मैं लेके आता हूँ माउस और माउस देखते हैं मेरे फ़ोन के अंदर परफेक्टली तरीके से वर्क कर रहा है। अगर आपके आपके पास कीबोर्ड है तो कीबोर्ड को अटैच करके भी इसमें कर सकते हैं। हालांकि मेरे पास वायरलेस है, आपके पास वायर वाला है तो वायर वाला भी आप अटैच कर सकते हैं अपने ओटीजी के थ्रू। तो इस प्रकार से अपने देखते हैं कंट्रोल कर सकते हैं कीबोर्ड और माउस को अपने फ़ोन से ही। जी हाँ, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। कुछ फीचर की बात करूँ तो वो मिलता है आपके मोबाइल की सेटिंग में। जैसे सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक मेमोरी एक्सटेंड वाला फीचर। जी हाँ, इसको आप अनेबल कर देते हैं अपने फ़ोन के अंदर तो आपके फ़ोन के अंदर चार जी बी रैम है तो आपके फ़ोन के अंदर फाइव जी बी रैम हो जाएगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है इसको ऑन करने पर आपके फ़ोन के अंदर जितनी स्टोरेज होगी उस स्टोरेज में से एक जी बी ये लेस कर लेगा और एक जी बी रैम को एक्सटेंड कर देगा। अगर आप बी जी एम आई या हाई टास्क परफॉर्म करते हैं तो इसको आप अनेबल कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी अच्छी मल्टीटास्किंग देखने को मिलेगी और थोड़ा आपका रैम एक्सटेंड हो जाएगा। अगले फीचर की बात को तो जैसे कि अपने फ़ोन के अंदर आपको तीन ही बटन देखने को मिलते हैं, लेकिन आप एक चौथा बटन और ऐड कर सकते हैं। देखते हैं यहाँ पे थ्री बटन देखने को मिलते हैं। अब मैं फोर्थ बटन यहाँ पे ऐड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जाता हूँ उसके लिए एडिशनल सेटिंग में। एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है एजिबिलिटी के अंदर। एजिबिलिटी में देखने के बाद एजिबिलिटी मेनू ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको मैं ओके कर देता हूँ और अलो कर देता हूँ। अलो करने के बाद यहाँ पे देखते हैं फोर्थ बटन भी ऐड हो चुका है, है ना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग। अब इस पर करता हूँ, देखते हैं एक ही हाथ से मतलब आप सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं। पावर करना चाहते हैं, एजिबिलिटी सेटिंग खोलना चाहते हैं, गूगल असिस्टेंट रिसेंट खोलना चाहते हैं, लॉक करना चाहते हैं, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, तो देखते हैं यहीं से आपको करने की जरूरत है। मतलब आप किसी हाथ से वर्क कर रहे हो लेकिन इस चौथे बटन से आप मतलब एक ही हाथ से अपने फ़ोन को कंट्रोल कर सकते हो, दूसरे हाथ की आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी। देखते हैं, और आपको ज़्यादा ऊपर जाने की जरूरत भी नहीं है, सिर्फ नीचे की साइड में ये सारी सेटिंग देखने को मिल जाती है। अगले फीचर की बात करूँ तो वो मिलेगा आपको मोबाइल की सेटिंग में। जैसे ही मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन। जी हाँ, अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन। जी हाँ, अब ओल्ड वर्जन पे आप क्लिक कर देंगे तो आपका कंट्रोल सेंटर कुछ इस टाइप में आपको देखने को मिलेगा और जितना भी आपने डेटा यूज किया वो भी आपको इसके अंदर शो करेगा इस कंट्रोल सेंटर के अंदर। लेकिन न्यू कंट्रोल सेंटर के अंदर आपका आईफोन जैसा तो ये कंट्रोल सेंटर हो जाएगा, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन इसमें डाटा यूज आपका शो नहीं करेगा। तो यहाँ से इसे आप चेंज कर सकते हैं। बाकी फ़ोनों में आपको बाय डिफॉल्ट एक ही देखने को मिलता है, लेकिन Xiaomi के फ़ोन के अंदर आपको दो कंट्रोल सेंटर के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। जो भी आपको पसंद है वो आप लगा सकते हैं। नोटिफिकेशन सेट के अंदर आपको यहाँ पे एम जैसा नोटिफिकेशन चाहिए बिल्कुल बड़े लार्ज के अंदर, और एंड्रॉइड के अंदर छोटे छोटे आपको कोई भी नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। तो मन मुताबिक अपने हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। और बात करूँ यहाँ पे स्टेटस बार में हाइड नोच का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अपने नोच को आप हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप हाइड भी कर सकते हैं। देखते हैं नोच हाइड हो चुका है, तो इस प्रकार से आप नोच को हाइड करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं, जो कि Xiaomi के फ़ोन के अंदर इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिलता है। कनेक्शन स्पीड यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे आपको कनेक्शन स्पीड भी शो करने लग जाएगा। मैं कुछ फीचर की बात करूँ तो वो मिलता है आपको अबाउट फोन में, जो कि एक Xiaomi ने हिडन करके रखा है। देखते हैं एंड्रॉइड इलेवन में आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको तीन बार इसको सर्कल करना है, दूसरी बार करेंगे और तीसरी बार करेंगे तो आपका एंड्रॉइड इलेवन का लोगो आ जाएगा और यहाँ पे ईस्टर एग वाला फीचर भी आपके फ़ोन के अंदर एनेबल हो जाएगा। जी हाँ, आपको बैक जाना है और यहाँ पे आपको न्यू कंट्रोल सेंटर सेलेक्ट करना है। अगर आपने ओल्ड कर रखा है, यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे न्यू वर्जन पे क्लिक करता हूँ और स्मार्ट होम के अंदर आपको ईस्टर एग वाला फीचर ये आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देखते हैं आपका यहाँ पे स्मार्ट डिवाइस वाला ऑप्शन आ चुका है, जैसे कि फूड वाला, वाटर वाला, टॉय वाला। तो यहाँ से इसे आप एक्सेस कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कुछ आपको एक्टिवेट करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। एंड्रॉइड इलेवन में तीन बार सर्कल कीजिए और न्यू कंट्रोल सेंटर के साथ इसको एनेबल कर दीजिए। अगले फीचर की बात करें तो आपको मिलेगा सेटिंग में। सेटिंग में जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन। इस पर क्लिक करेंगे तो इस फोन में आपको पता है एक ऑप्शन देखने को मिलता है, एक साउंड असिस्ट का ऑप्शन। जी हाँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। इसको आपको ओके कर देना अपने फ़ोन के अंदर। ओके करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, बैक चले जाना है। बैक चले जाने के बाद यहाँ पे म्यूजिक ऐप पे चले जाइए, यूट्यूब ऐप पे चले जाइए, जहाँ पे भी आपको मतलब साउंड होता है उस ऐप में आप जा सकते हैं। जैसे कि मैं म्यूजिक ऐप में जाता हूँ और यहाँ पे देखते हैं कोई भी सॉन्ग को मैं प्ले कर लेता हूँ। प्ले करने के बाद यहाँ पे देखते हैं एक असिस्ट बटन देखने को मिलेगा। वॉल्यूम अप पे क्लिक किया तो यहाँ पे एक असिस्ट बटन देखने को मिलता है। अगर उसको फीचर को ऑफ ऑफ कर देंगे तो ये बटन आपको नहीं देखने को मिलेगा। वॉल्यूम अप एंड डाउन करेंगे तो ये देखते हैं काफ़ी अच्छा फीचर है। इसके अंदर आप देखते हैं म्यूजिक ऐप का वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। देखते हैं अगर आप यूट्यूब ऐप यूज करेंगे तो वहाँ पे यूट्यूब का लोगो दिखाएगा और यूट्यूब ऐप का आप वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब पर्टिकुलर एक ऐप का वॉल्यूम एडजस्टमेंट कर सकते हैं और आपका पूरा सिस्टम का साउंड कम ज़्यादा नहीं होगा, बल्कि उस ऐप का साउंड कम ज़्यादा होएगा। तो ये एक साउंड असिस्टेंट का फीचर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी लोगों के लिए यूजफुल हो सकता है। तो इस फीचर का भी आप यूज कर सकते हैं। बाकी देखते हैं साउंड इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आप ईयरफोन यूज करते हैं तो अलग अलग इफेक्ट के यहाँ पे साउंड आप ले सकते हैं। अगले फीचर की बात करूँ तो वो मिलेगा आपको मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जैसे जाएंगे और यहाँ पे मिलेगा आपको डिस्प्ले का ऑप्शन। जी हाँ, डिस्प्ले के अंदर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, यहाँ पे डार्क मोड और लाइट मोड। यहाँ पे इस फोन के अंदर आपको डार्क मोड का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। देखते हैं अपने फ़ोन को डार्क कर देंगे तो आपका फ़ोन पूरा पूरा डार्क हो जाएगा इस टाइप से, जैसे कि आपकी हर सेटिंग और जो भी आपके ऐप्स हैं जो भी सभी की चीज़ डार्क मोड में चली जाएगी, जो कि थोड़ी सी आपकी बैटरी कंज्यूम थोड़ी सी कम करेगी। अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो बहुत ज़्यादा कम करती। इसमें थोड़ा सा वो फ़र्क देखने को मिलेगा। इसको ऑन करेंगे तो आपकी थोड़ी सी बैटरी कम कंज्यूम होगी और टाइम उसका शेड्यूल भी कर सकते हैं। आपको डार्क मोड नाइट के अंदर यूज करना है तो नाइट वाला भी आप टाइम सेट कर सकते हैं। कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको देखने मिलता है एक रिफ्रेश रेट का ऑप्शन। जी हाँ, इस फोन में आपको पता है नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है और नाइन्टी हर्ट्ज पे कर देंगे तो आपका फोन बहुत ज़्यादा स्मूथ चलेगा।
लेकिन एक बात ध्यान रखिए, अगर स्मूथ तो चलेगा, बहुत ज़्यादा फास्ट चलेगा, लेकिन बैटरी थोड़ी सी ज़्यादा कंज्यूम करेगा। तो इसका आप यूज़ करना चाहते हैं कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोन थोड़ा ज़्यादा स्मूथ चलवाना है तो यहाँ पे 90 हर्ट्ज़ का भी आप यूज़ कर सकते हैं। फ़ोन में देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट उस फीचर की बात करूँ तो वो आपको मिलता है होम स्क्रीन के अंदर। होम स्क्रीन के अंदर जाएंगे तो सिस्टम नेविगेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। अब यहाँ पे गेस्चर पे मैं क्लिक करता हूँ तो बिना बटन के अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आईफोन वगैरह नहीं होते, बिना बटन के यूज़ होते हैं, तो उस प्रकार का आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे एक नेविगेशन बार भी देखने को मिलता है, बिना बैक एक ऐप से दूसरे ऐप में स्विच हो सकते हैं बिना बैक जाए देखते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है, मतलब आपको बैक जाने की जरूरत नहीं, एक ऐप से दूसरे ऐप में स्विच हो सकते हैं। अगर आपको नेविगेशन बार को भी यहाँ पे हाइड करना है तो वो भी आप इसके अंदर कर सकते हैं। तो ये भी फीचर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे बटन के अंदर आपको कई लोगों को आदत होती है कि ये बटन बैक वाला इधर होना चाहिए, तो इसको भी आप मिरर कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो ये बटन इधर लेफ्ट साइड से चल जाएगा और राइट साइड से करेंगे तो ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा, उस साइड आ जाएगा। तो जिस प्रकार पे आपका यूज होता है उस प्रकार से इस बटन को सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे होम स्क्रीन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे ऐप ड्रॉवर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जी हाँ, अपने फ़ोन के अंदर ऐप ड्रॉवर आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसको स्लाइड करता हूँ, देखते हैं। स्लाइड करने के बाद तो थोड़ा टाइम लगेगा, आपका ऐप ड्रॉवर के अंदर ये कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब चलने लगेगा। और कुछ फीचर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको बैकग्राउंड यहाँ पे इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ऐप ड्रॉवर ट्रांसपेरेंट चाहिए, क्योंकि वाइट वाइट उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, इस प्रकार से आप ट्रांसपेरेंट भी इसको सेट कर सकते हैं। और भी बहुत सारे इसमें कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं जो कि आप चेक कर लेना, बहुत सारे इसमें कस्टमाइजेशन भी आपको देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट उस फीचर की बात करूँ तो अपने आइकन के साइज़ को आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, यहाँ से जो भी आपको साइज़ चाहिए वो आप कर सकते हैं। और यहाँ पे अरेंज आइटम का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो आपका देखते हैं आईफोन में जैसा नहीं होता रिसेंट बार, उस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। और हॉरिजेंट वर्टिकली कर दूंगा तो इस टाइप में आपको देखने को मिलेगा। भैया वर्टिकली हो जाए, अभी तीन चार ऐप यूज़ करूँगा जब आपको पता लगेगा। यहाँ पे थीम करता हूँ और यहाँ पे देखते हैं ये वर्टिकल में आपको देखने को मिलता है और हॉरिजेंटल में आपका इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। तो ये भी आपको कुछ फीचर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ब्लर ऐप प्रीवियस का एक ऑप्शन। जी हाँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और मान लीजिए किसी भी ऐप पे यूज़ कर लेता हूँ, जैसे कि गैलरी पे यूज़ कर लिया। अब देखिए गैलरी ऐप ओपन कर लिया और यहाँ पे मैंने टास्क मैनेजर में गया, गैलरी एप्लीकेशन पूरा पूरा ब्लर हो चुका है। देखते हैं कोई भी चीज़ आपका कोई आ जाता है तो यहाँ पे पूरा पूरा इस पार्ट को ब्लर कर देगा। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं कैमरा को भी ब्लर कर दिया, जैसे कैमरा ऐप में यूज़ किया हुआ। तो जिस जिस ऐप पे यूज़ करेंगे टास्क मैनेजर में उस एप्लीकेशन को भी ब्लर करता रहेगा, कुछ नहीं देखने को मिलता। सेटिंग में जाएंगे और एक चीज़ की बात करूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन। जी हाँ, अगर अपने फ़ोन के अंदर आपने फिंगरप्रिंट लॉक लगा रखा है, जैसे कि मैं एक बार फिंगरप्रिंट को सेटअप कर लेता हूँ उसके बाद दिखाता हूँ। फिलहाल के लिए मैं देखते हैं फिंगरप्रिंट को सेटअप कर लिया और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइजेशन मेथड। अगर आपको इसको टच पे करना है, फिंगरप्रिंट लॉक आपका यहाँ पे इसको टच करते ही खुलना चाहिए तो वो टच करते ही खुल जाएगा। अगर आपको प्रेस पे करना है तो यहाँ पे बटन को आपको प्रेस करना पड़ेगा फिंगरप्रिंट को अनलॉक करने के लिए। तो ये भी कुछ फीचर आप आपको देखने। फीचर की बात करूँ तो वो मिलता है आपके मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जैसे जाएंगे और स्पेशल फीचर का ऑप्शन देखने को मिलता है। और स्पेशल फीचर में काफ़ी लोग यहाँ पे पूछेंगे कि इसके अंदर हमें वॉइस चेंजर का फीचर देखने को मिलता है कि नहीं देखने को मिलता है, तो वो भी आपको मैं चेकआउट करा देता हूँ। यहाँ पे देखते हैं इस फ़ोन के अंदर हमें वॉइस चेंजर नहीं देखने को मिलता। जी हाँ, इस फ़ोन के अंदर होना चाहिए, लेकिन टाइमर का एक ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी सारे फ़ोनों में पहले नहीं था, लेकिन इस टेन प्राइम जो टेन प्राइम है हमारा डिवाइस, इसमें आपको ये फीचर देखने को मिल जाता है।
तो यहाँ पे वॉइस चेंजर का फीचर हमें नहीं देखने को मिलता। और यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे, स्पेशल फीचर के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक वीडियो टूल बॉक्स का ऑप्शन। ये फीचर काफ़ी लोगों के लिए यूजफुल हो सकता है। अब मैं यूज़ करके दिखाता हूँ। जिस भी ऐप पे इसको यूज़ करना चाहते हैं पहले वो सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे यूट्यूब ऐप में जब ज़्यादा यूज़ करेंगे, गैलरी में आप यूज़ करेंगे। तो फिलहाल अगर मैंने गैलरी में भी कर लिया, यूट्यूब में भी कर लिया, आपको गैलरी में करके दिखाता हूँ। गैलरी में जाएंगे देखिए एक शॉर्टकट आपको देखने को मिलेगा और इस प्रकार से आपको फीचर देखने को मिलेगा। तो फ्लोटिंग विंडो में किसी भी ऐप को आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसको कर लिया तो ये बता रहा है इस प्रकार से कर सकते हैं। इसके साइज़ को आप रिसाइज भी कर सकते हैं और इसको ड्रैग भी कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, कॉर्नर पर ये ड्रैग कर सकते हैं। देखिए छोटी विंडो में गेम प्ले कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे इसको फुल स्क्रीन करना है, फुल स्क्रीन यहाँ पे कर सकते हैं और यहाँ पे इस एग्जिट करना है तो इस प्रकार से आप एग्जिट भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है। और भी आपको दिखाता हूँ इसमें फीचर देखने मिलता है। शॉर्टकट पर जाऊँगा तो यहाँ पे देखते हैं कास्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप यूट्यूब पे म्यूजिक कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं और सॉन्ग चल रहा है, आपको लगा है कि हमें वीडियो नहीं देखनी, सॉन्ग सॉन्ग देखना है, इस पर कीजिए, आपकी स्क्रीन ऑफ हो जाएगी और वीडियो भी आपकी चलती रहेगी, मतलब स्क्रीन ऑन नहीं रहेगी। और भी कुछ फीचर की बात करूँ तो स्क्रीनशॉट रिकॉर्डिंग, ये सारे फीचर आपको देखने मिलते हैं। सेटिंग में जाके इस शॉर्टकट को आपको लेफ्ट करना है, राइट करना है, वो भी आप अपने हिसाब से इसके अंदर कर सकते हैं। और कुछ फीचर की बात करूँ तो वो मिलेगा आपको मोबाइल की सेटिंग में। और यहाँ पे स्पेशल फीचर की ही बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा एक लाइट मोड में क्लिक करूँगा, इसको मैं ऑन कर देता हूँ, टर्न ऑन लाइट मोड। तो देखते हैं एक क्लिक के अंदर आपके फ़ोन के अंदर जो भी फ़ॉन्ट, टेक्स्ट, आइकन सारे के सारे लार्ज हो जाएंगे। वैसे भी आप कर सकते हैं एक एक करके, लेकिन आपको सारी सेटिंग फाइंड करनी पड़ेगी, लेकिन वन क्लिक के अंदर आप कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी देखने में दिक्कत होती है तो इस लाइट मोड का आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ फीचर आपको देखने को मिलता है एक लाइट मोड का फीचर। फिलहाल के लिए मैं ऑफ कर देता हूँ। बहुत बड़े बड़े आइकन्स हो जाते हैं इसके अंदर और सारे फॉन्ट भी एक साथ ही लार्ज हो जाती है। तो ये आपको देखने को मिलता है एक लाइट मोड का फीचर। अगले फीचर की बात करूँ तो वो आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल के लगने वाले हैं। जी हाँ, वो बहुत इंटरेस्टिंग फीचर है जो कि Xiaomi ने हाइड करके रखे हुए हैं। उसको आपको उसको उसको एक्टिवेट करने के लिए अपने फ़ोन के अंदर एक्टिविटी लॉन्चर को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, जो कि Xiaomi की हाइड फीचर फाइंड करने के काम आती है। इस पर आप क्लिक कीजिए, ये इंस्टॉल कर लीजिए अपने फ़ोन के अंदर, प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको नीचे अगर स्क्रॉल करना है, नीचे अगर स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दो सेटिंग पैनल। इस सेटिंग पैनल पे आपको क्लिक करना है फर्स्ट वाले, और यहाँ पे देखने को मिलेगा A I S D R enhancement का फीचर। देखते हैं ये हाइड करके रखा हुआ Xiaomi ने, जो कि आपको नहीं पता होगा। इसको ऑन कर सकते हैं। ऑन करने के बाद बता रहा है इस प्रकार के आपको लेआउट देखने को मिलता है। आपको बार बार एक्टिविटी लॉन्चर में जाने की जरूरत भी नहीं है, इसका भी सोल्यूशन बताया था आपको। इसको होम स्क्रीन पर भी ऐड कर सकते हैं इस फीचर को। यहाँ पर आपको करना है इस पर प्रेस एंड होल्ड, और यहाँ पे आपको जाना है अदर परमिशन के अंदर, और यहाँ पे होम स्क्रीन शॉर्टकट को ऑलवेज लो कर दीजिए। और यहाँ पे आप जाइए सेटिंग में और A I H D R create shortcut कीजिए। आपके होम स्क्रीन पे ये शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा, आपको बार बार एक्टिविटी लॉन्चर में जाने की जरूरत भी नहीं है। और यहाँ पे आपको देखने मिलेगा ए आई इमेज इन्हांसमेंट का फीचर, इससे आप अनेबल करके देख सकते हैं इस प्रकार की फोटो इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगी। तो थोड़ा ए आई इन्हांसमेंट देखने को मिलेगी और बूस्ट कर देगा उसके कलर को, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये देखते हैं शाओमी ने हाइड कर रखा है, जो कि ये भी आपको नहीं पता होगा, इसका भी शॉर्टकट क्रिएट कर लीजिए। और भी फीचर देखने को मिलते हैं। और इससे पहले बता दूं, अगर आप Redmi 10 Prime के लिए कोई बैक कवर बाय करने की सोच रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया हुआ है, आप बाय कर सकते हैं। आपको वहाँ पे मतलब कैमरा प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाएगी, एक बैक कवर में कैमरा लेंस में लेने की जरूरत नहीं है। और इसके ग्लास का भी लिंक मिल जाएगा, बेस्ट लिंक मिलेगा, मतलब अच्छे बैक कवर का आपको लिंक मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे बाय कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करूँ तो वो मिलता है आपको MEMC वाला फीचर। आपको मैं सर्च मार के दिखाता हूँ, वैसे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो देखते हैं एक MEMC वाला फीचर आपको देखने को मिलता है इस प्रकार से, जो कि वीडियो में थोड़ी स्मूथनेस लेके आता है। साथ साथ एक चीज़ और आपको देखने को मिलता है यहाँ पे SUPER सुपर रिलेशन पे करेंगे तो कुछ इस प्रकार का ये फीचर भी देखने को मिल जाएगा। और भी कुछ फीचर की बात करूँ, बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं यार। वीडियो में वैल्यू लग रही है तो लाइक करो यार, कंजूसी मत करो। यहाँ पर देखते हैं ये फीचर भी आपको देखने को मिलता है। ये फीचर हालांकि वर्क नहीं करता, लेकिन इसको आप देख सकते हैं, अपने दोस्तों को दिखा सकते हैं। देखने में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल ये सेटिंग देखने में लगती है। फीचर की बात करूँ जिसके लिए आप रुके हुए हैं, जी हाँ, कैमरा के अराउंड यहाँ पर रिंग लाइट वाला फीचर, मतलब लाइटिंग इफेक्ट आप किस प्रकार से लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने लगा रखा है। साथ साथ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर, जी हाँ, उसको एक्टिवेट करने के लिए सिंपली आपको सिंपल ही प्ले स्टोर से दो एप्लीकेशन को डाउनलोड करनी पड़ेगी, जिसका नाम है AOA, मतलब always on display. Play store में जाइए, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए, ए ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। पहले इसको सेटअप कर लीजिए, क्योंकि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी काम कर लेगा और आपको रिंग लाइट लगानी है तो उस पर भी आप लगा सकते हैं। फिलहाल के लिए देखते हैं यहाँ पे कोई भी आप लगा सकते हैं, वॉच फेसेस आपको जो भी पसंद आते हैं आप वॉच फेसेस लगा सकते हैं। और जो भी यहाँ पे मतलब आपके अनलॉक नहीं होंगे वहाँ पे आपको ऐड को एक व्यू करना पड़ेगा, जो भी आपको ऐड लगाने वहाँ पे लगा सकते हैं। बैकग्राउंड आप सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आप लगा सकते हैं लगा लीजिए इस प्रकार से। तो और यहाँ पे फ़ॉन्ट वगैरह आपको जिस प्रकार से भी चाहिए वो आप लगा सकते हैं। मान लीजिए कोई भी फ़ॉन्ट आप बोल्ड फ़ॉन्ट थोड़ा ज़्यादा यूज़ कीजिए, थोड़ा अच्छा लगे। और यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह यहाँ पे सारे कस्टमाइजेशन करने के बाद आपके फ़ोन के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले एक्टिवेट हो जाएगा। अभी आपको दिखाता हूँ ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो देखते हैं इस प्रकार से ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मेरे फ़ोन के अंदर एक्टिवेट हो चुका है। और साथ साथ इसके अंदर आप हम करते हैं रिंग लाइट को एक्टिवेट। अभी हम आपको दिखाता हूँ रिंग लाइट को एक्टिवेट करने के लिए क्या करना होगा आपके फ़ोन के अंदर। तो सिंपली आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी, जो कि आपको दिखाता हूँ एनर्जी रिंग के नाम से ये एप्लीकेशन होगी, जो कि आपको प्ले स्टोर पर देखने को मिल जाएगी। फिलहाल के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप सर्च करेंगे बहुत सारे आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। थर्ड नंबर पे ये आपको देखने को मिलेगा एनर्जी रिंग, जो कि मैंने डाउनलोड करा अपने फ़ोन के अंदर। इसको डाउनलोड कर लेने के बाद ओपन कर लेना अपने फ़ोन के अंदर। तो फिलहाल के लिए फर्स्ट टाइम ये आपके लिए यहाँ पे मतलब स्टार्ट करने के लिए ऑप्शन है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्टार्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। और ऑलरेडी मैंने इसकी पोजीशन सेलेक्ट कर रखी है, आपके इस कॉर्नर के अंदर ये कैमरा होता है तो उसको आपको इधर से उधर करना पड़ता है, जैसे कि आपको दिखाता हूँ एक प्रकार से। यहाँ पे साइज़ को छोटा बड़ा आप कर सकते हैं, यहाँ पे आप देखते हैं साइज़ को इधर से उधर आप कर सकते हैं इस प्रकार से। तो इस प्रकार से आपको कैमरा के अराउंड इसको सेट करना पड़ेगा और जो भी आपको साइज़ को बड़ा चाहिए इस प्रकार से। और आपके फ़ोन के अंदर दूसरा ही फ़ोन लिया ड्यूल पंच होल, तो उसमें भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका कलर वगैरह आप सेट कर सकते हैं, बैकग्राउंड कलर आपको जो भी चाहिए, तो जो जो आपको कलर पसंद आता है वो आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने येलो कर रखा है, तो येलो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैंने येलो कर रखा है। और यहाँ पर भी इसका दोनों का कलर, बैटरी इंडिकेटर का कलर मैंने येलो कर रखा है। बस दैट्स इट, आपका काम हो जाएगा और आपके फ़ोन के अंदर कैमरा के अराउंड रिंग लाइट भी एक्टिवेट हो जाएगी, जैसे कि आपको दिखा देता हूँ।
और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में आपको दिखाता हूँ।
तो देखते हैं।
कुछ इस टाइप का आपको लुक देखने को मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में, है ना, काफ़ी द परफेक्टली तरीके से वर्क कर और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो देखते हैं always on display plus ring light वाला फीचर। तो यही कुछ आपको देखने मिलता है Redmi 10 Prime के अंदर कुछ टिप्स एंड टिप्स और जितने हिडन फीचर, जो कि आई थिंक आपको कुछ फीचर पता भी होंगे, कुछ फीचर नहीं पता होंगे, जो कि आज की वीडियो में आपको पता लग गए होंगे, जो कि आपके डे टू लाइफ में बहुत ज़्यादा काम में आने वाले ये फीचर हैं। और Redmi 10 Prime के लिए कुछ बैक और ग्लास बैक और ग्लास खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।